हेलो एवरीवन, मैं आज आपको percentage के बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाने वाली हूँ। ये वो वाले बेसिक मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ कि कैसे हमको जो percentage वैल्यू हुई है उसको फ्रैक्शन में चेंज करके अपनी कैलकुलेशन को फास्ट करना है और जो percentage के कुछ क्वेश्चंस हैं उनको कैसे फटाफट सॉल्व करके आगे बढ़ना है, क्योंकि percentage आपका हर जगह यूज होगा। ये प्रॉफिट लॉस में भी यूज होगा, सिंप्लीफिकेशन में भी यूज होगा, मैथ्स के मैक्सिमम टॉपिक में आपका percentage और रेशियो तो यूज होना ही होना है। इसलिए percent के सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाली हूँ, जैसे मेरा जो नंबर सीरीज वाला और सिंप्लीफिकेशन वाला चल रहा है साथ में, एक दिन मैं आपको नंबर सीरीज के प्रैक्टिस क्वेश्चन और सिंप्लीफिकेशन के प्रैक्टिस क्वेश्चन डालने वाली हूँ आरबीआई के लिए, क्योंकि वो एग्जाम अभी बिल्कुल आने ही वाला है और किसी भी प्री में आप 20 क्वेश्चन तो आपको ऐसे ही मिलेंगे जो simplification, DI, equation, number series इन पे बेस्ड होंगे। बाकी का 15 या 10 आपको मिसलिनियस होते हैं, लेकिन जो सिलेक्शन आपको दिलाते हैं ना, ये हमेशा 15 और 10 वाले ही दिलाते हैं, क्योंकि ये जो 20 टू 25 क्वेश्चन है ना, सब इसकी प्रैक्टिस करते हो, सबके आ जाते हैं। तो जो आपको ओवरऑल कट ऑफ क्लियर करना है ना, वो आपको इसके बेसिक करके करना पड़ेगा, क्योंकि एक तो आजकल जो हमने देखा है ट्रेंड है, जैसे आरआरबी मैंने मैंने स्पेशली देखा, जो एग्जाम्स मैंने दिए थे आरआरबी, आईबीपीएस इस बार के जो एग्जाम्स मैंने सारे प्री और मेंस दिए हुए हैं, उसमें क्या देखा आप देखो ना, 80 में से 76, 77 कट ऑफ जा रहा है। दैट मीन्स जिन बच्चों ने क्वालिफाई किया है, जैसे मैंने क्वालिफाई किया था, तो उसने बिना अर्थमेटिक के तो क्वालिफाई पॉसिबल ही नहीं है। अब ये पहले वाला जो टाइम था ना, 16 17 वाला, जिसमें सबका सिलेक्शन हुआ, वो वाला टाइम नहीं है कि आप सिर्फ मैथ्स में वो करके चले जाओ, डीआई कर लो, सिंप्लीफिकेशन कर लो, इक्वेशन कर लो, आपका 25 नंबर आ जाएगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब नहीं बचा। यदि अब आपको पेपर क्वालिफाई करना है तो आपको क्लैरिकल में तो अब अब कितना percent लाना पड़ रहा है समझ ही नहीं आ रहा। मतलब 77 कट ऑफ है आउट ऑफ 80। आईबीपीएस क्लैरिकल में 100 में से 77 कट ऑफ आ रहा है, 77, 76, 80 भी आया है कई सारे स्टेट में। तो जब ऐसे कट ऑफ आ रहे हैं ना, तो आप कहाँ करोगे? जो आपको अपनी वो बनानी है, कहीं ना कहीं आपको ये सारी चीजें बहुत फास्ट करनी पड़ेंगी और बहुत अच्छे से आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ percent दिए हैं जो आपको बिल्कुल आपके टिप पर होना चाहिए कि वन इक्वल टू 100% होता है, one by two fifty percent, one by three thirty three point three three percent, one by four twenty five percent, one by five twenty percent. अब ये कैसे आता है?
Hundred divide by five okay it is twenty percent. One by six sixteen point six six percent जैसे हमको कहीं दिया है ना, यदि sixteen point six six percent से इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है, इतना प्रॉफिट दैट मीन्स वो वन बाय सिक्स है। और कैलकुलेशन आपको हमेशा वन बाय सिक्स को लेके करनी है। जैसे ही आप वन बाय सिक्स लोगे ना, वो वैल्यू अपने आप कैंसिल हो जाएगी कहीं ना कहीं से। पेपर वाला सिर्फ़ आपका ये देखना चाहता है कि आप कैसे उस चीज़ को पिकअप कर रहे हो, जल्दी सॉल्व कर रहे हो। One by seven fourteen point two eight one by eight twelve point five percent मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव percent दिया है ना डायरेक्टली उसको जाके वन बाय एट लिखना है आपको कोई भी वैल्यू। जैसे वो दे देंगे थर्टी थ्री ट्वेंटी है, उसका ट्वेल्व पॉइंट फाइव percent उसको प्रॉफिट हो रहा है। आप क्या, आप इसका ट्वेल्व पॉइंट फाइव percent ऐसे निकालोगे कि ट्वेल्व बाई हंड्रेड थाउज़ेंड फिर इसको हम ट्वेंटी फाइव से कैंसिल करेंगे? नहीं भैया, three twenty twelve point five percent होता है वन बाई एट, ये निकाल लो फोर्टी, डायरेक्ट हो जाएगा, मतलब फोर्टी एक्स्ट्रा हो जाएगा, थ्री सिक्सटी आंसर आ जाएगा। ऐसे निकालना है, ये आना चाहिए हमको। ऐसे देखो मैंने एक ये टेबल बनाई है, इस टेबल में आपको मैं बता रही हूँ जो सबसे ज्यादा आपको पूछे जाने वाली चीजें है ना एग्जाम में, वो कौन कौन सी है। एक आपको ये पूछा जाएगा 12.5 percent one by eight. दूसरा फेवरेट है आईबीपीएस का thirteen seven thirteen seven point five three by eight. ये तो एकदम फेवरेट वाले जो फ्रैक्शन होते हैं ना आईबीपीएस के वो हैं। दूसरा ये भी है हमारा eight eight one by three percent बहुत पूछते हैं, means one by twelve. Next is कभी कभी ये पूछ लेते हैं sixty six point two by three, लेकिन ये सबको याद होता है कि thirty three point three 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 one by three होता है, तो सिक्सटी सिक्स यदि दिया है तो टू बाय थ्री होगा डेफिनेटली। दूसरा ये हमारा है eighty seven one by two percent is like favourite वाला, मोस्ट फेवरेट, एक ये और एक ये थर्टी सेवन, दोनों में एट आ रहा है, एक में थ्री बाई एट है, एक में सेवन बाई एट है, मतलब thirty seven three by eight eighty seven seven by eight, याद रखो। नेक्स्ट वो कभी कभी पूछता है eighty three point one three five by six percent. ये percent इतने जो मैंने इतना बड़ा टेबल बनाया ना, इसमें से ये निकाल के यदि आप याद कर लोगे तो आपके सिंप्लीफिकेशन के आधे से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। अब इसके बाद क्या है कि मैं कुछ क्वेश्चंस पे चल रही हूँ, जो क्वेश्चन आपको मैं बहुत ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो नहीं कह सकती, बहुत ही बेसिक लेवल के ये क्वेश्चन है जो मैं आपको कराने वाली हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा forty five percent of a number means किसी भी नंबर का 45 percent of a number is 30 less than 30 less than three by fifth of that number. Three by fifth of किसी नंबर में से हम 30 माइनस कर देंगे तो 45 percent वो मिल जाएगा। अब हम इनको इक्वल कर देते हैं, यदि 30 equal to three by five of x minus forty five by hundred of x, इसको यदि कैंसिल आउट कर ले फाइव से, सो नाइन बाय ट्वेंटी आ रहा है हमारा। ओके, एलसीएम हमारा क्या आएगा, ट्वेंटी ही आएगा।
Twelve x minus nine x आ जाएगा equal to thirty. Okay, equal to हमारा क्या आ गया, थर्टी आ गया। अब इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो thirty equal to three x upon twenty, तो x की वैल्यू यदि हमको निकालनी है टेन, x इक्वल टू हमारा क्या आ गया, टू हंड्रेड आ गया ये वैल्यू। समझ में आया कैसे किया है? नेक्स्ट हम चलते हैं, find the number of male student if there are forty two male student in a school. मतलब हम ले लेते हैं कि एक स्कूल है उसमें 100% है, जो मेल हमारे हैं वो 42% है। यदि मेल 42 है तो डेफिनेटली 100 में से जब 42 करेंगे तो 58 फीमेल हो जाएँगी। अब क्या दिया है, total number of student in school is 1000, find the number of male. तो वो तो डायरेक्ट निकल आएगा, 42,000 का हम 42% निकाल देंगे क्योंकि हमको पता हुआ है क्या है। 420 आ जाएगा हमारा, 420 वहां पर कितना मेल स्टूडेंट हो जाएंगे। अब हम थर्ड क्वेश्चन में करते हैं, स्टूडेंट स्कोर 85% मार्क्स, मतलब उसने 85% of marks in his exam, okay score किए हैं। The maximum mark that any student can score forty four hundred है। तो सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं कि 85% जो है वो 400 का क्या होगा। ये इतना ये सब लिखने की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्ट 4 से मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि हमको दिख रहा है दो जीरो तो कट ही जाएंगे। चार पंचे बीस होता है हमारा, कैरी टू, चार आठ बत्तीस, थ्री फोर्टी हो गया। मतलब इस स्टूडेंट को तो थ्री फोर्टी मार्क्स मिल गए, 85% इसने स्कोर किया है क्योंकि। अब क्या दिया है, passing marks of that particular exam is 33%, तो 33 इंटू यदि हम 4 करेंगे 132 हमारा क्या हो गया, पासिंग मार्क्स आ जाएगा। देखो मैं लिख भी नहीं रही हूँ, डायरेक्ट मतलब वैल्यू अपने जो है ना माइंड में कैलकुलेशन कर रही हूँ। तो 32 आ जाएगा हमारा पासिंग मार्क्स। तो उस बच्चे को कितने मार्क्स ज्यादा मिले, तो 340 माइनस हम 132 कर देंगे, 208 मार्क्स उसको ज्यादा मिले पासिंग मार्क्स से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, population of Vatican City is 700। ठीक है, वेटिकन सिटी की जो पॉपुलेशन है वो 700 है। If increase by 7.14%, 7.14% जैसे मैंने अपने स्लाइड में बताया क्या होता है, वन बाय फोर्टीन पर एनम, हर साल इतनी बढ़ रही है तो वन ईयर के बाद कितनी होगी। मतलब जैसे हमने मान लिया कि 2022 में इतनी है तो 23 में कितनी होगी। ओके, तो जब हम इसको सीधा 14 से डिवाइड करेंगे तो 50 टाइम चला जाएगा, तो 50 नंबर ऑफ मेल और फीमेल जो है वेटिकन सिटी में बढ़ जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे, 750 आ जाएगा। दूसरा यदि हम इसको फॉर्मूला मेथड से करते हैं तो वो कैसे करते हैं, जो हमको पता है कि जो हमारी पॉपुलेशन होती है 1 प्लस जितना वो इंक्रीज हो रही है, कितने percent increase हो रही है, एन नंबर ऑफ ईयर्स। अब यहाँ एन नंबर ऑफ ईयर तो 1 है, एन नंबर ऑफ ईयर तो वन है, तो यदि फिर हम इसको फिर से ऐसे करते हैं कि मतलब पहले फिफ्टीन बाय फोर्टी, तब भी सेवन फिफ्टी आता। इतना क्यों करना फालतू में, ये करो ना डायरेक्ट, इसको याद रखो ना डायरेक्ट, इतना कैलकुलेशन करने का टाइम नहीं है वहां पर। प्री एग्जाम में टाइमिंग का बहुत बड़ा खेल है, क्वेश्चन सबसे बन जाते हैं, बस प्रॉब्लम यहाँ आती है कि लोगों के पास प्रैक्टिस कम होती है और वो अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। मैंने अपने आईबीपीएस क्लर्क में 35 में से 33 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए मैथ्स में, और आईबीपीएस आरआरबी जो क्लैरिकल और पीओ वाला होता है, पीओ का थोड़ा सा लेवल टफ होता है, तब भी मैंने पीओ में रीजनिंग का तो 40 आउट ऑफ 40 क्वेश्चन किया था और मैथ्स का समथिंग लाइक 25 ऐसे कुछ किया था, क्योंकि वहां पे मेरे पास रीजनिंग बहुत अपर हैंड में था तो मैंने उसको 40 कर दिया था और पहले अटेम्प्ट की थी रीजनिंग। तो वो आईबीपीएस जो आरआरबी क्लैरिकल में तो सीधा होता है कि आप जो पेपर पहले उठा लोगे आप उसके 40 कर लोगे यदि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो मैंने सेक्शन उसमें पहले क्या किया था, मैंने रीजनिंग उठा लिया था, तो मैंने रीजनिंग के 40 हो गए थे क्योंकि मेरे से वो छोड़ी नहीं जा रही थी कि अरे ये भी बन रहा है ये भी बन रहा है तो क्यों छोड़ना। और ऐसे ही आईबीपीएस में तो आपके पास टाइमिंग का आ जाता है, तो 33 क्वेश्चन मैंने खुद ने किया है। तो जब आप इतना क्वेश्चन कर सकते हो ना, मतलब बच्चों के पास पोटेंशियल है इतना क्वेश्चन करने का, बस वो टाइमिंग में मात खा जाते हैं प्री में, और मेंस में इतना टाइमिंग वो नहीं करते क्योंकि मेंस में तो आपको बनने ही सात आठ क्वेश्चन है मैथ्स में और रीजनिंग में, 20 बन जाएंगे ज्यादा से ज्यादा, 20 तो मैंने बहुत ज्यादा बोल दिए, क्लैरिकल में बनेंगे आपसे 20, पीओ बीओ में तो 20 20 बनते ही नहीं है। मतलब आरआरबी मेंस जो मैंने दिया था इस बार का और उससे प्रीवियस ईयर जो मैंने मेंस दिया था ना, 8 से 10 नंबर आ रहे थे सबके मैथ्स में, इतना टफ पेपर था। तो ये सब ध्यान रखने हैं, प्री क्वालिफाई करो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इससे एक पॉजिटिव मोटिवेशन आपको जो मिलता है ना कि हाँ आप जीवन में कुछ कर रहे हो। नेक्स्ट हमारा लास्ट क्वेश्चन है, horse, horse costing 80,000 one year ago now cost is 25% less than original price. Okay, find the change in price. अब क्या हुआ, 80,000 उसका कॉस्ट था, अब 25% लेस हो गया ओरिजिनल कॉस्ट से, 25% वन बाय फोर। अब मतलब क्या हुआ कि जो भी है हम 100% को तो 1 मानते हैं, तो 1 माइनस वन बाय फोर तो कम हो गया, तो जो हमारे पास बचा वो बचा थ्री बाय फोर। तो जो हॉर्स की कॉस्ट बची हमारी वो थ्री बाय फोर्थ बची, तो डायरेक्ट इसको ही इंटू कर देते हैं ना। तो ये क्या है, हॉर्स अब कितने हजार का बचा, 60,000 का बचा, ये आ जाएगी। ये मैंने बहुत बेसिक क्वेश्चन कराया, ऐसे तो प्री में बहुत ही कम आएंगे, मतलब आपको एक आध क्वेश्चन ऐसे मिल जाएगा। यहाँ सिर्फ मैं आपको ये चाह रही हूँ कि आपके बेसिक्स क्लियर हो, बेसिक्स कवर हो, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो कि आपके पास कैसा भी क्वेश्चन मिलना आप कर लो। अब क्या है, आपको क्वेश्चन कैसे करने हैं, जो आएंगे वो आएंगे, percentage वैल्यू चेंज हो रही है, इनिशियली इतना था, खासकर जो percentage और प्रॉफिट लॉस में क्वेश्चन आते हैं कि शॉपकीपर पे बेस्ड आते हैं कि वो फॉल्स percent ले रहा है, ये सारे क्वेश्चन आएँगे आपको। Thank you, आज के लिए इतना ही। आगे का मैं नेक्स्ट क्लास में करूँगी जब मैं इसका एडवांस लेवल का एक सीरीज लेके आऊँगी।